नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। मार्केट का एनालिसिस करेंगे दोस्तों कल के लिए। कल तारीख होने वाली है अपनी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर, उनतीस अक्टूबर दिन रहेगा कल ट्यूसडे का, ठीक है। तो मार्केट में कुछ आज तेज़ी देखने को मिली, थोड़ी सी डिफरेंट टाइप की तेज़ी थी जो हमने एक्सपेक्ट किया था। जैसे मैंने आपसे जो लास्ट एनालिसिस शेयर किया था उसमें ये शेयर किया था कि एक नया लो बनना चाहिए, एक मार्केट जो है मतलब फ्राइडे के लो को ब्रेक करना चाहिए, वहाँ से उसको तेज़ी करनी चाहिए, ठीक है। ऐसा इसलिए क्योंकि जो फ्राइडे के दिन हमको लास्ट वीक में, जो लास्ट वीक गया है, लोवेस्ट लेवल भी फ्राइडे को देखने को मिला है एंड लोवेस्ट क्लोजिंग भी हमको ये फ्राइडे को ही देखने को मिली है। तो भाई ये फ्राइडे का जो लो है इसके टूटने के इस पूरे वीक में 90% चांसेस हैं, ठीक है। तो ये इसने लो नहीं ब्रेक किया और तेजी पहले कर दी, ठीक है। इसने लो नहीं ब्रेक किया और तेजी पहले कर दी, तो हमारे पास चांसेस है कि इस लो को टूटने का हम इसको ट्रेड कर सकें, है ना। ये सबसे पहली सबसे पहली चीज़, पॉइंट नंबर वन, क्योंकि अगर तेजी होनी है तो भाई ये फ्राइडे तक ये लो जो है संभाल के रख ले मार्केट, इस फ्राइडे तक, ठीक है। दिवाली भी जिसमें इंक्लूड हो जाएगा, मुहूर्त ट्रेडिंग, इस फ्राइडे तक अगर ये लो चौबीस क्या कहते हैं, ये नोट कर लीजिए चीज़, ये लो अगर संभाल लेता है nifty twenty four zero seven three के आसपास जो लो बना है, ठीक है, तो ये बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन होगा मार्केट के लिए, ठीक है। तो मेरा जो आ, क्या कहते हैं व्यू बना हुआ है फिलहाल वो सेल ऑन राइज का ही बना हुआ है, ठीक है, सेल ऑन राइज का ही बना हुआ है। और इस फ्राइडे तक मैं मार्केट को ऊपर से शॉर्ट करने के लिए ही देख रहा हूँ। मेरा टारगेट है ये फ्राइडे का लो टूटना चाहिए, ठीक है ना। ऊपर से कहाँ कहाँ से सेल करना है, ठीक है, वो उसकी हम चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं और किस प्रकार की अपॉर्चुनिटी हमें मिल सकती है। रिस्क हमारा जो है वो मिनिमम होना चाहिए, कहीं से भी शॉर्ट करेंगे, कैसे भी शॉर्ट करेंगे, पचास पॉइंट से ज़्यादा का एसएल हम नहीं लेंगे। और टारगेट आप देख लीजिएगा जितने ये नीचे हैं चौबीस हज़ार तिहत्तर, ये लो ब्रेक होना चाहिए, ठीक है। चलिए उससे पहले एक बार देख लेते हैं दोस्तों Disclaimer. दोस्तों इसको देखना मैंडेटरी है, अनिवार्य है, इसको जरूर देखिए, इसको जरूर पढ़िए। बिना इसको पढ़े लिखे समझे कृपया करके आप मेरी वीडियो पे आगे ना बढ़िए। जो भी मैं बोल रहा हूँ वो एज ए यूट्यूबर या छोटा सा अपना व्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, कोई बाई सेल रिकमेंडेशन आपको इस वीडियो के द्वारा नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। चलिए अब दो प्रकार से कल के दिन यानी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर, ठीक है, सबसे पहली चीज़ मार्केट की जो क्लोजिंग आई है, मार्केट अच्छा खासा ऊपर था बट ऊपर रेजिस्टेंस था जिस प्रकार से दिख रहा था, twenty four thousand three thirty nine, twenty four thousand three thirty nine, ठीक है, ये nifty की क्लोजिंग है। तो यहाँ पे आपने ये इधर जाना पड़ेगा मैं एक बार, हाँ ठीक है, ये देखिए ये इस चैनल के अंदर चल रहा है, ठीक है, ये मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। ये बॉटम छू गया है दोस्तों इधर, ये थोड़ा सा मैंने इसको टिल्ट किया है ऊपर की तरफ और ये अभी ऊपर जाके यहाँ पे होल्ड कर रहा है इस प्रकार से। तो ये इसको छू सकता है, नहीं छू सकता, ये छुएगा नहीं छुएगा, इसमें मैं इंटरेस्टेड इतना नहीं हूँ, ठीक है। मुझे शॉर्ट करना है, मेरा लेवल है, ठीक है। यहाँ से जो मैंने आज टेलीग्राम पे भी आपके साथ शेयर किया था, मेरे ख्याल में चौबीस तीन सौ सत्तर शेयर किया था, वो मैं इधर से ही चार्ट पे बैठा था, यहीं से मैंने शेयर किया था। ये रहा ट्वेंटी फोर थ्री सेवेंटी, ठीक है। तो Nifty till the time twenty four three seventy के बिलो है, ये लाइन, ये लाइन यहाँ पे देखेंगे आप ट्वेंटी फोर थ्री सेवेंटी, जब तक nifty इस नंबर के नीचे है, ठीक है, be on sell side, be on sell side, आपका टारगेट ये लो है बस। कोई बीच में मैं आपको दूसरा नंबर दे ही नहीं रहा। वहाँ पर भाई थोड़ा सा प्रॉफिट जरूर बुक करते हुए चलिएगा, टू ट्वेंटी दिखे, वन फिफ्टी दिखे, ठीक है, इस प्रकार से कोई बिल्कुल पत्थर की लकीर। पर टारगेट जो व्यू बन रहा है वो यही बन रहा है कि लास्ट फ्राइडे का जो है nifty को लो ब्रेक होना चाहिए। तो ये तो हो गई भाई पहली चीज़, it is the first thing कि जब अगर nifty इस नंबर के नीचे है तो सेल है, अगर nifty इस नंबर के ऊपर ट्रेड करने लग जाता है तो हम ट्रेड में नहीं रहेंगे, डोंट ट्रेड टाइप हमारे लिए चीज़ हो जाएगी। फिर कहाँ से सेल करना, करना मुझे सेल ही है, फिर मैं वेट करूँगा भाई ये इस लाइन को छू, इस लाइन के आसपास आ जाए, ठीक है, इस लाइन के आसपास आ जाए, यहाँ से फिर मैं इसको, क्योंकि ये सब अपॉर्चुनिटी रहेगी, ठीक है, टारगेट यही है ये फ्राइडे तक, और फ्राइडे तक लो नहीं ब्रेक होता भाई ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ होती है, ये एक क्या कहते हैं ज्ञान का रूल है, ये उसका फेलियर होता है, फिर हो जाती है मार्केट में तेजी, वो हम देखेंगे, तो जिस प्रकार से भी चीज़ें पैन आउट होंगी वो उस प्रकार से देखेंगे। फिलहाल जो मंडे का दिन अभी हमारे सामने निकला है, तो तेज़ी अगर होती है हम कुछ नहीं करने वाले, मैं यहाँ पे कहीं पे आने का वेट करूँगा, जो कि फ़िलहाल मुझे लेवल दिख रहा है चौबीस छः सौ के आसपास, ठीक है। फिर मैं इधर से शॉर्ट करूँगा ट्वेंटी फोर सिक्स फिफ्टी का एस एल लेके। तो ये दो कंडीशन है फ़िलहाल मेरे दिमाग में, बाकी चीज़ें इंट्राडे में जैसी होती हैं वैसी तो मैं टेलीग्राम पे आपके साथ शेयर कर दूंगा। क्योंकि देखिए लाइव मार्केट में क्या चल रहा है ना, वो भाई लाइव मार्केट में ही पता लगता है। शाम को तो एनालिसिस करना आसान है, और अभी जो चीज़ें दिख रही हैं उस वो उतना ही हमें इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर पा रहा हूँ, है ना।
तो या तो इस लाइन के नीचे रहे तो I am expecting this, ठीक है, नहीं तो ये जो है ऊपर जाएगा देन चौबीस छः सौ, फिर गेम जो है 24,600 के आसपास से प्ले किया जाएगा। तो ये है दोस्तों nifty, ठीक है। और आपको पता है जैसे बियरिश क्रॉसओवर हो चुका है, ये है आपकी आ, क्या कहते हैं ट्वेंटी ई एम ए, और ये ब्लू वाली है आपकी फिफ्टी ई एम ए। तो इनका बियरिश क्रॉसओवर हो चुका है, ट्वेंटी वाली आ गई है नीचे, फिफ्टी वाली आ गई है ऊपर। तो ऐसा जब जब इतिहास में हुआ है हमने देखा है प्राइस जो है वो 200 ई एम ए की तरफ उसको छूने के लिए जाता है। ये स्टडी, ये रिसर्च मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ, ठीक है। इसमें शॉर्ट कैसे रहना है वो हम देखेंगे, ठीक है, जो मैंने अभी आपके साथ शेयर किया है। फिलहाल स्टेप बाय स्टेप चलना है। पहला स्टेप यही है 2473, ये इस नंबर के कोई हमें नीचे क्लोजिंग मिल जाती है रेड कलर की, तो फिर हम अपनी चीज़ को आ, क्या कहते हैं नवंबर मंथ में कोई पोजीशन बनाने की सोचेंगे जिसमें ये लाइन हमारी टारगेट होगी, जिसका नंबर है आज की डेट में 20,457। ये फिर हमें नवंबर मंथ में देखने को मिल सकता है। ये इस ये स्टडी बोल रही है, ठीक है, ये रिसर्च बोल रही है, समझिएगा, ये एनालिसिस बोल रहा है, पर ये चीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ट्रेडिंग कब होगी, ठीक है, जब हमें इस नंबर के नीचे क्लोजिंग मिलेगी, ठीक है। तो जो जितना मतलब टॉर्च हाथ में है वो जहां तक रोशनी दिखा रहा है हम उतना लेके चलते हैं। फिलहाल हमारा टारगेट है 2473, जो ये छः सात नवंबर आठ नवंबर तक का जो अपना हफ्ता चलेगा वहाँ तक का मेरा ये क्या कहते हैं, सॉरी ये थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट और फर्स्ट नवंबर, फर्स्ट नवंबर ही मुहूर्त ट्रेडिंग होगी ना, उस तक ये लो ब्रेक होना चाहिए। लो ब्रेक हो जाता है, चीज़ें आगे की तरफ मैं और ओपन करूंगा आपके साथ। फिलहाल इतना ही दिमाग में रखिए, मुंगेरी लाल के सपने मत देखिएगा, ठीक है। मार्केट है, मार्केट में कुछ भी हंड्रेड परसेंट नहीं है, कोई स्टडी हंड्रेड परसेंट नहीं है, बहुत चीज़ें फेल होती हैं, बहुत चीज़ें अपने आप पास हो जाती है। तो ये पास हो रही है कि नहीं हो रही है वो बाद में पता लगेगा, ठीक है। तो nifty में इतना ही है दोस्तों, है ना। बाकी जो ये पूरा बेयर स्ट्रक्चर है ये भाई तभी बदलेगा जब nifty 24,800 के ऊपर क्लोज करना चालू करेगा।
जो कि यहाँ से बहुत दूर है। स्ट्रक्चर जो बिगड़ा हुआ मैं उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए इस, इसको बाद में देखेंगे। अभी फ़िलहाल जो मेरे दिमाग में है, जैसे मैं मार्केट को रीड कर पा रहा हूँ, वो मैंने आपके साथ शेयर किया। कैंडल एक स्पिनिंग टॉप की कैंडल बनी है, लो पे बनी है, पॉजिटिव होती है कैंडल, ठीक है, पर ये इसका लो तोड़ देती ना और थोड़ा सा नीचे की तरफ बनती तब बहुत शानदार होती। इसने लो ब्रेक करना था फ्राइडे का, जो इसने नहीं ब्रेक किया, तब फिर ये ते-, तेज़ी बढ़िया रहती। हम भी दिवाली का सोच के कुछ दिमाग लगाते कि भैया दिवाली के लिए इसने किया है काम और तेज़ी रहेगी इस चार पाँच दिन, पर इसने जो फ्राइडे का लो नहीं ब्रेक किया है वो इसने बहुत ही ख़राब काम किया है, है ना। तो अब देखते हैं 370 के नीचे है भाई, बिंदास बी ऑन सेल साइड, आपका टारगेट है twenty four thousand seventy three, two four three seven zero के ऊपर है। कुछ मत करिए, मेरे मैसेज का वेट करिएगा टेलीग्राम पे, कुछ मत करना फिर। अब आ जाते हैं banknifty पे दोस्तों। इसको क्या हो गया, अरे यार ये banknifty क्यों बार कौन छेड़ देता है इसको, इसका फिर ड्रॉ करना पड़ेगा। एक्सट्रीमली सॉरी दोस्तों, एक मिनट लगेगा बस। इसमें भी banknifty में भी इधर के करीब प्रेशर है। ये नंबर है 51,600 के आसपास, 51,600 के आसपास यहाँ प्रेशर है इसमें, ठीक है। तो जब तक इसके ऊपर ये क्लोज ना कर दे, क्लोज, तब तक भाई ये भी सेल ऑन राइज ही है, ठीक है, ये भी सेल ऑन राइज है जब तक ये 51,600 के ऊपर क्लोज ना कर दे। और इसी में शॉर्ट पोजीशन बनाई है आज हमने, इसी को शॉर्ट किया था ऊपर से, ठीक है। तो इसमें भी बस ये टूट, अब की बार सरका ना इस, इस नंबर के नीचे 51,000, ठीक है, तो ये आपको और बढ़िया तरीके से लो दिखाएगा। इसमें भी ये लो ब्रेक होना चाहिए भाई नियम कायदे से तो, पर banknifty में मैंने देखा है बदमाशी बहुत हो जाती है, nifty में ये चीज़ ज़्यादा अच्छे से फॉलो होती है। तो बाय की तो रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही banknifty में है ना ही nifty में है, both are sell on rise. Level मैंने आपके साथ शेयर कर दी है कल के लिए, पर्टिकुलरली कल के लिए 29 अक्टूबर का अगर मैं एनालिसिस कर रहा हूँ तो twenty, twenty four twenty four thousand, बस मैं समराइज़ कर देता हूँ, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर।
Be on sell side, ठीक है। nifty में नंबर है twenty four three seventy, banknifty में नंबर है तीन सौ चार सौ पॉइंट आपका भाई है तो नंबर यही। कोई तेज़ी होती है तो जितना आप इसके आसपास से सेल कर सकें उतना आप इसके आसपास से सेल करिए, अन्यथा फिर इक्यावन हज़ार के टूटने पे सेल करिए और बिलो फिफ्टी वन थाउजेंड, ठीक है। टारगेट है हमारे फ्राइडेज के लो, जो फ्राइडे के लो गए हैं, ये है बस। कोई चार्ट मत देखो, कोई कुछ मत देखो, ट्रेड मत करिएगा। जो नंबर मैंने ये बोले अगर इनके ऊपर दोनों इंडेक्सेस रहते हैं, ठीक है, तेजी करनी है कुछ करनी है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। हाँ, जैसे स्टॉक जैसे इंडिया मार्ट, ये अच्छा लगता है भाई तेजी करने के लिए, बढ़िया लगता है इंडिया मार्ट, बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसे दो तीन स्टॉक हैं जो रडार पे हैं, थोड़ा मार्केट और nifty साथ दे तो हम बाय भी कर लेंगे, बट स्टॉक बाय करेंगे, वहाँ पे सेटअप बहुत बढ़िया बना, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगेगी, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.